श्री गनेशा या नमाहा नमशकार दोस्तों दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है चंद्रमा का हमारी दैनिक जीवन में विशेश महत्व होता है क्यूंकि चंद्रमा सबसे गतिमान ग्रह है और हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं जैसे चंद्रमा एक जैसा नहीं होता हमारा दिन भी एक जैसा नहीं होता तो आईए देखते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहे हैं दोस्तों इस दिन चंद्रमा आपको बहुत ही शुबफल देने वाले हैं जी हां इस दिन चंद्रम आपकी कुंडली में सब्तम्भाव में रहेंगे, सब्तम्भाव में चंद्रमा के होने से आपका मन शान्त रहेगा, प्रसंद रहेगा, आप टेंशन फ्री रहोगे, जोश और उत्साह सुबे से ही आपके अंदर देखने वाला होगा, इस दिन खास करके स्त्री और आपके लाब होने की आपको बहुत ज्यादा संभावना रहेगी इस समय में आप कई मामलों में सफलता हासिल करोगे आपका लाइप पार्टनर आपको पूरी तरह से सहयोग करेगा इस समय में आप अपनी जन्मभूमी से और विदेश से दोनों और से धन कमा सकते हो इस समय में आपकी आर्थिक सिथी काफी मजबूत रहेगी इस समय में आपको धन कमाने के नए-नए जरिय भी मिल सकते है अगर आप बिजनेस करते हैं और वो बिजनेस पार्टनर शीप में है तो वहाँ भी आपको अच्छा लाब मिल सकता है इस समय में आप कलाकिक छेत्र में अच्छा प्रदर्शन करोगे जोतिस विद्या अध्धात्म जैसी चीजों में आपकी रुची ज्यादा होगी इस समय में आपकी बोली में मिठास नजर आएगी और आपकी बुद्धी तीवरगती से काम करेगी आप इस दिन कुछ नया चोगे अपने काम को आगे बढ़ाओगे और इस वज़े से आपकी डेली की इंकम भी बढ़ेगी अगर परसनल लाइफ के बात करते हैं लव लाइफ के बात करते हैं तो इस समय में लव लाइफ और बहतर बनने वाली है अपने पार्टर के साथ समय बिताना आपके लिए का अच्छा रहेगा घर परिवार में खुशनमा माहूल रहेगा मैरिड लाइक भी इस समय में बेहतरीन रहेगी अपने परिवार को खुश करे और आपके अपनों को थोड़ा ज्यादा समय दे ये वक्त कही घूमने फिरने के लिए एंजॉय करने के लिए काफी अच्छा रह अच्छे समय का पूरा लाब जरूर उठाए अपने टारगेट सेट करे और उस और पूरी लगन से बढ़े काम्याभी मिल कर ही रहेगी अगर स्वस्ति की बात करते हैं तो इस समय में आपका स्वस्ति भी अच्छा रहेगा मान्सीघ परिशानिया नहीं रहेगी अच्छे स आप से दूर ही रहेगी इस दिन आपके लिए सफेद रंका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा और छे अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तों यह राशी फल चंदर राशी पर आधारित है लेकिन कभी-कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पो व्यक्तियों आगेज जरूर देखे। खुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है। अगर वो चीज़े देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी। तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखें। तेरा निगेटिव एफेक्ट डालती है। क्योंकि ये चीज़े हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी। इस वज़े से घर के छट को पूरी तरह से साप रखें। पूरी तरह से साप सुत्रा रखें। साथ ही दोस्तो हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है। वह जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है। उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे। तो घर में ऐसी चीजों का मौजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है। और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है। व्यक्ति के मन में चीड़ चीड़ा हट होती है और छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है। दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है। घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है। और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है। जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए। साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते हैं तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए। जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे ते उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटे नहीं कर पाते साफ नहीं रख प हुआ है कि यह तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह की घटना थी घतित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर के हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरक्य ला सकते है, धन ला सकते है मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद